प्रणाम बच्चों, आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, व्याकरण बहुत सारे अंगों से बना है। व्याकरण में बहुत सारे तरह के शब्द होते हैं और कुछ शब्द काल, लिंग, वचन इनसे प्रभावित होते हैं। जैसे यदि हम कहना चाहें बच्चा पढ़ रहा है, बच्चे पढ़ रहे हैं, हो गया ना वाक्य में परिवर्तन। इसी प्रकार मैं आज बाजार जाऊंगी, मैं कल बाजार गई थी, मैं परसों बाजार जाऊंगी। फिर से आपने देखा वाक्य में किस प्रकार परिवर्तन हुआ। तो बच्चों, सभी शब्दों के ऊपर लिंग, वचन और काल का प्रभाव पड़ता है, परंतु व्याकरण में कुछ ऐसे शब्द भी होते हैं जिनके ऊपर इन तीनों का प्रभाव नहीं पड़ता। आइए आज हम इस पाठ में उन्हीं शब्दों के बारे में बात करते हैं। पाठ 10, अविकारी शब्द, अव्यय, इनडिक्लाइनेबल। घोड़ा तेज दौड़ता है। बच्चों, अगर इस वाक्य को ध्यान से देखो तो यदि हम घोड़ा की जगह पे घोड़े कर दें तो भी तेज तेज ही रहेगा, घोड़े तेज दौड़ते हैं। यदि हम इसका काल बदल दें, घोड़ा कल तेज दौड़ा था, तो भी तेज वैसे का वैसे ही रहेगा। यदि हम भविष्य काल में चले, घोड़ा कल तेज भागेगा, इसमें भी तेज वैसे का वैसे ही रहा है। तो यह क्या बना? यह बना अव्यय, अविकारी शब्द जिसके ऊपर लिंग, वचन, काल तीनों में से किसी का प्रभाव नहीं पड़ रहा। इसी तरह बंदर पेड़ के ऊपर बैठा है, के ऊपर, इसके अंदर यदि हम कहें दो बंदर पेड़ के ऊपर बैठे हैं, वहां भी के ऊपर के अंदर कोई बदलाव नहीं आएगा। इसी तरह रीता और गीता नाच रही हैं, वाह बागीचा कितना सुंदर है। तो यह सारे शब्द क्या हुए? अव्यय। परिभाषा क्या बनी? जिन शब्दों में लिंग, वचन, काल आदि के आधार पर कोई परिवर्तन नहीं होता उन्हें अव्यय या अविकारी शब्द कहते हैं। अव्यय के भेद कौन से होते हैं, आइए अब इन्हें विस्तार में पढ़ते हैं।
पहले है क्रिया विशेषण अव्यय, जिन्हें कहते हैं एडवर्ब, और इसकी परिभाषा क्या है? क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्रिया विशेषण अव्यय कहते हैं। जैसे हिरन तेज दौड़ता है, इसमें क्रिया शब्द कौन सा है? दौड़ता। और तेज शब्द क्या हुआ? तेज शब्द हुआ क्रिया विशेषण, क्योंकि यह दौड़ता की विशेषता बता रहा है। इसी प्रकार कछुआ धीरे धीरे चलता है, क्रिया क्या हुई? चलता। और धीरे धीरे क्या हुआ? धीरे धीरे हुआ क्रिया विशेषण, जो कि एक अविकारी शब्द है, अव्यय है। क्रिया विशेषण चार प्रकार के होते हैं। क्रिया का समय बताने वाले, सुबह, कल, प्रतिदिन, लगातार, जब, कब आदि। क्रिया का स्थान बताने वाले, यहाँ, वहाँ, कहाँ, ऊपर, अंदर, नीचे, पीछे। क्रिया का परिमाण बताने वाले, थोड़ा, अधिक, कितना, कुछ, जरा आदि। क्रिया का ढंग बताने वाले, तेज, जोर से, धीरे धीरे, मधुर, कैसे, शांतिपूर्वक आदि। तो कौन से चार भेद हुए? समय बताने वाले, स्थान बताने वाले, परिमाण बताने वाले, ढंग बताने वाले। दूसरा भेद है संबंध बोधक अव्यय, जिसे अंग्रेजी में हम प्रेपोजिशन कहते हैं। अतः यह समझना बहुत ही आसान है। यहाँ चित्र के अंदर पुस्तक कहाँ पड़ी है? पुस्तक मेज पर है, मेज पर। रोहन कहाँ है? रोहन पेड़ के पीछे है। तो संबंध बोधक अव्यय हमें क्या बताते हैं? वह वाक्य में आए हुए संज्ञा या सर्वनाम का किसी दूसरे संज्ञा या सर्वनाम शब्द के साथ संबंध बताते हैं। यह हुए संबंध बोधक अव्यय। समुच्चय बोधक अव्यय, जिन्हें अंग्रेजी में हम कंजंक्शन कहते हैं। जैसे एक और एक दो होते हैं, मोहन मोटा है किंतु सोहन पतला है। तो क्या हुए समुच्चय बोधक? समुच्चय बोधक शब्द हुए जो दो वाक्यांशों को जोड़ रहे हैं। फिर आते हैं विस्मय आदि बोधक अव्यय, इंटरजेक्शन। हर्ष, शोक, घृणा, आश्चर्य, भय आदि भावों का बोध कराने वाले शब्दों को विस्मय आदि बोधक अव्यय कहते हैं।
हाय, तुम्हें चोट तो नहीं आई। शब्द हाय अविकारी शब्द है। शाबाश, तुम जीत गई। इसके अंदर भी शाबाश अविकारी शब्द है, उसके ऊपर लिंग, वचन, काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो बच्चों, आज आपने सीखे अव्यय, अविकारी शब्द। आपने सीखा कैसे इन शब्दों के ऊपर इन तीन चीजों का लिंग, काल और वचन का प्रभाव नहीं पड़ता, और आपने सीखे इसके चार भेद। तो आशा करते हैं अब यह आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आ गया है। आज की कक्षा में आने के लिए धन्यवाद।